लोजपरा मिलास के राष्टिया द्यक्ष चिराग पास्वान ने कल एक बड़ा बयान दिया उन्होंने कहा कि मुखमंत्री नितीश कुमार चाहे तो गोली भी मरवा सकते हैं ये बाते अब बिहार की राजनीत में तूल पकरने लगी चिराग पास्वान ने बातों ही बातों म में इस बात का जिक्र किया था और साफ तोर पे मुखमंत्री नितीश कुमार और वो उनके जो विपक्षी दल है उन पर हमला बोला था और कहा था कि वो लोग ऐसा करवा भी सकते हैं साथी साथ अब उनके चाचा पसुपती पारस ने इस पर बड़ा बयान दिया है पसुप प्रसासन के लोग बाइशत अपने साथ उनको गारी में बिठा कर ले गए तै चिराक पास्वान को कितने ज्जत मिलती है ये बात लसे मैं पता है और मुख्हमंत्री नितीश कुमार के बारे में उन्होंने ये बयान दिया तो ये गलत है चिराग पासवान के भगवान वाले बयान को लेकर वे उन्होंने कहा कि परधान मंत्री मोदी अच्छे व्यक्तित्व के नेता है उन्हें इस्वरिये गुन है और ये सभी मोदी के बीच की दूरियां चुनाओं के दर्मियान बड़ी थी वो अब धीरे धीरे कड़ी बात रही है लेकिन बात जदियू की कड़े तो जदियू से चिराग पास्वान का मोह भंग हो चुका बीस के चुनाओं के पहले ही और ये बाते अभी तक लगतार चल लई है अब म कि ट्कवरी साथ प्रधार मंत्री मोदी को लेकर जिब बयान दिया था उनुर्zem ही पर अपनी राय रखी है अब आने वाले दिनों में चिराग पास्वान की रणनिति किस प्रकार की होती है प्रधार मंत्री मोदी को लेकर क्या बार बार उनकी पार्टी को लेकर उनको लेकर बयान बाजी करते हैं। ऐसे में चिराग पासवान का नजर्या क्या होता है और किस प्रकार से आगे की राजनीत बढ़ती है। फिलाल के लिए इस खबर में इतना है। चाहता नहीं तो जॉइन बटन दबा दी। पेटियम नंबर नोटकली 9386816700 धन्यवाद।